हेलो फ्रेंज वेलकम तो दे कागाइड मेरा नाम है रिशव और मेरा काम है आप तक लेकर आना लेटेस काज की न्यूज, आफ़स, टेस्ट, एफसेसरी, कमपैरिसन और बहुत सारी अमेजिंग वीडियो आज हम बात करने वाले हैं रिगार्डिंग दे युन्डे i20 2020 मॉडल एक्स्टीर कल आपके साथ शोकिस किया था, आज इंटीरियर में कम्प्लीटली दिखाने वाला हूं इंक्लूडिंग इंजन स्पेसिफिकेशन, फीचर्स, दिजाइनिंग उसके साथ साथ हम एक्स्टीर भी दबारा से अपके साथ शेयर करोंगा और इतनी सारी डिटेल्स इंजन की पावर, माइलेज, प्राइज, वेरियन का उननाई न न इसलिएगा वेला हूं सब कुछ इन्टैलल पर इस बात पर एक लाइक तो बनता ही है, चलिए अब आज की वीडियो को इस शूरू करते है, सबसे बहले आपको बता दू कि ये गाड़ी इन इंटेशनल है जो आज हम दिसकस करेंगे और आपको बता दो कि इंडिया में इसका लॉंच जो है वो होने वाला है में या जून के आसपास प्राइजिंग के बात करें तो इस बार थोड़ी सी प्राइजी सेग्मेंट होगा इसका छे लाग से लेकर दस लाग तक कि इसकी एक्शोरों प्राइज एक्सपेक्ट कर रहे हैं इसके फीचर इसके इंजन इसके ब्रैंड को देखते हुए मेरे इसाब से प्राइज थोड़ी ज्यादा है काम होनी चाहिए थी बट वाट दो यू थिंक अबाउट दा आई 20 2020 मॉडल की प्राइज नीचे कमेंड करके जरूर बता दे देमेंशन से शुरुबात करते हुए मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो इंटरनेशनल वर्जिन है वो फोर मीटर प्लस है इंडिया में उसकी जो लेंथ है कम करती जाएगी लेकिन पहले से ज्यादा ये चौड़ी भी है हाइट थोड़ी काम हो जाएगी लेकिन आपको वाइज और वीलबेस वाइज जादा बड़ी ये गाड़ी मिलने वाली है कुछ मिली मीटर का फरक पड़ेगा लेकिन उसकी वाइसे बूट स्पेस लेग रूम और थोड़ा ये चीज़ें ये बढ़ जाएंगे और आपको जो कैबिन है वो स्पेशिस लगने वाला डेफि सब्सक्राइब लेट नाम जो दे रही है सेंशुसवॉस बनेगा वैसे शैंशुस पोटिनेस डिजाइन लेंगविज ये पहली काड़ी होगी इस इस डिजाइन प्लैटफॉम पर आने वाली आपको ये बता दो कि एग्रेसिव लुक्त इसमें मिलते हैं आपको और आपको देखने को मिलेगी डायमन पैटरन आपको मैश डिजाइन भी देखने को मिल जाएगा और यह एंगुलर जो डिजाइन अपर थीम है यह आगे से शुरूओ के नीचे पीछे साइड हर जगह तक यह आपको डिजाइन देखने को भी लेंगे सबसे बहले निगाज आती है इसके ट्रेंगलो शेफट फॉग लांप में जो आपको कहीं नहीं वली आई उसकी तरह देखने में लगते हैं साथ के साथ इसकी जो लाइट्स है वह भी मिक्स जैसे जमें निकल और इसकी फोटो से शेयर की तो कई लोगों को अच्छी लगी मुझे बता दें क्या आपको इसकी जो डिजाइन है नया वह कैसा लगेगा जैड शेप्ट आपको इसमें लीड इंसर्ट देखने को मिलेंगे चाहे वो टेल लांप सो चाहे वो फ्रंट हो वहां पर भी एंड फ्रंट वले आपको जो रैपराउंड है लेड अच्छे लग ब्लैक डॉट किया गया है थोड़े डिफरेंट उसमें लग रही है इसके साथ साथ में आपको बताना चाहूंगा कि जो यह जो साइड प्रॉफाइल में सबसे अच्छी जीज़ जो मुझे लगी है वो है अंदर अलॉइवील और मुझे कहीना कि लगता कि आपको भी इसक सेवन्टी लीटर्स और आ गई है इसमें वह हो गई है 351 लीटर्स अब देखना है यह होगा कि इंडियन वेरियंट की क्या बूट्स पेस होगी विगाज उसके लेंथ कोड़ी कम होगी अब बहुत सारे डिजाइन डिवेंशन की बात कर ली आप चलते हैं गाड़ी के अब बात करते हैं अब बात करते हैं इंटीर के बारे में इंट्रस्टिन फैक्ट्स हैं कुछ अच्छी चीजी आपको जेखने को मिलेंगी एंड स्केचिज आये बेसिकली एक्ट्स फोटो यह नहीं है लेकिन इसे काफी आपको आइडिया लग जाएगा कि इंडियन वेरि 2020 अभी Auto XP 2020 में दिखाई गई थी वीडियो आचो के नहीं देखी तो भी देख लें आपको बतातों कि उसी तरह का इसमें स्टेरिंग वील आया है डिजाइन जो है कहीना कि आपको ब्रश अलुमीनियम इंसर्स देखने को मिलेंगे साथ में लेधर रप स्टेरिंग वील अस में तो आपको यह सारी चीजें आपके स्टेरिंग पर ही में जाएंगी एंड कहीना कि इसका डिजाइन है स्टेरिंग वील का मदब जो बटन्स का डिजाइन है वह आपको किया सेल्टोस क्रेटा और एक साथ शेर करने वाले हैं और मोस्ट पाबबली वरना 2020 में भी इसी को लाया जाएगा आपको भी दिखाना चाहूंगा कि जो इसमें आपको ट्सक्रीन मिल जाती है वह बिलती है आपको 10.25 इंच की जैसी कि आपको किया सेल्टोस में मिलती है कि बिल्कुल सेंटर में नहीं है यह थोड़ी सी ड्राइवर वाली साइट है कि ड्राइवर के लिए जाते है जब द्राइव करते करते स्क्रीन की तरफ देखना चाहता है जो जो स्क्रीन की पुजिश्टनिंग है जो एंगल वो ड्राइवर के अकॉर्डिंगली सेट किया गया है कंपनी की तरफ से और विरिंग में तो 10.25 इंच की तस्क्रीन आईगी लेकिन सेंटर इसेंट और इसमें आपको मिलेगा फुल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जैसा कि क्रेटा 2020 में भी आएगा इसमें भी आएगा बहुत ही प्यारा लगने वाला है आपको यह भी बताना चाहूंगा कि जो पूरा आपको इसमें काफी तरह के डिजाइन एलिमेंट्स यूज किये गए हैं एक सेंट्र में आपको क्रोम की स्ट्रिप पूरी मिलेगी एसी वेंट्स पूरे इंटीग्रेटेड एडेशबोर के अंदर ही और आपको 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 स्टोरेज के मामले में आपको नहीं फेस करनी बड़ेगी इसी वेंट्स उपर के साथ सथ नीचे एसी कंट्रूल भी देखेंगे वह भी थोड़े यूनीक तरह के हैं और लेट सी इंडियन मार्कें में किस तरह क्या आते हैं इस पे आपका ध्यान जा रहा होगा तो अंदर आपको एम्रेल लाइटिंग में मिलेगी बोस के सेवन स्पीकर में मिलेंगे और सीट के ओपर मल्टी कलर डिजाइन भी लेगे किसी किसी में ग्रीन आएगा किसी में रैड आइगा किसी में ब्लू आइगा तेखते हैं क्या होता है लांच वाले टाइम पे लांच 28-volt mild hybrid system भी ओफर करेगा आपको वह यह भी बता दो कि इसकी वज़े से आपकी जो माइलेज है वो 3-5% इंक्रीज हो जाती है इसमें आपको 6-speed manual option मिलेगी और 7-speed dual-catch transmission as well यह तो सबको पसंद आएगी DCT definitely Hyundai company यह भी क्लेम कर रही है कि i20 का जो यह नया 1-liter टर्बो पेट्रो में भी प्रवाइड किया जाएगा जहां पर आपको मिलेगी 99 HP की पावर और कभी आपको यह बता दू इसकी जो प्राइस थोड़ी सी कम होगी रही बात एक और ऑप्शन की वह होगा एक 84 HP का 1.2-liter का नेचरल रेस्पिरेटेड पेट्रोल एंजन जो की बेस वीरियंट में होगा और बेस पिरियंट से एक उपर वाले में जिसकी वैसे प्राइस जो है वो कम रखी जाएगी इसमें आपको किसी भी तरह की हाइब्रेट एक नहीं मिलने वाली है 5-speed manual transmission मिलेगी आटोमेटिक इसमें नहीं आएगा तो बेस फिरियंट में अगर कोई लेना चाहता होगा तो इसको मैनुल पेट्रूल के साथ ही रहना पड़ेगा लेकिन वाट बाउट डीजल लवर्स डीजल में भी हुंडे कंपनी आई 20 को उफर करने वाली है अट लिस्ट इंटरनेशन इंजन को यह सिल्टोस वला ही इंजन आप कहते हैं कि 115 HP जनरेट करता है लेकिन इसकी पावर को थोड़ा कम किया गया है वेन्यू में और आई 20 में जनरेट करने वाला है 100 HP अच्छा इंजन है अच्छी पावर जनरेट करेगा एंड काफी रिफाइंड एंड साइल इंजन इस जतना हमने किया सेल्टोस को भी चलाया है वेन्यू हाइट 20 चलाना अभी टाइम लगेगा थोड़ा सा यह सब मैंने आपके साथ सारी इसे डिसक्स कर ली है चाहे इसके इंजन हो चाहे इसका इंटीर हो चाहे इसका इक्स्टीर हो लोक्स के मामले में गाड़ी को अची लग रही है तो किसी को नहीं मुझे अची लग रही है लेकिन मैं Hyundai Company से इससे बेटर एक्सपेक्ट करता हूं मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि Hyundai Company बेस्ट डिजाइन लेकर है क्या भी लोग इस तरह का आया है जो काफी लोग को अच्छा नहीं लगा है बड़ कईों को अब आप मुझे बताएं आई 20 हो गई यहां क्रेटा हो गई यह वर्ना जो आने बली है उसका डिजाइन आपको कैसा लगता है नीचे कमेंट जरूर कर दें इप टॉक बाट दो प्राइजिंग प्राइजिंग यह थोड़ी सी ज्यादा है एंड एम एक्सपेक्टिंग इस मार्केट में इसको लांच किया जाएगा जून में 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 इस गाड़ी को अन्वील करेगी कमपनी इसका जो डिरेक्ट कॉंपटिशन है वह होने वाला अभी रिसेंटली लॉच्ट टा एल्ट्रो जिसका रिव्यू हम अलड़ी कर चुके हैं मारूती शिजुकी बलेनों ज से ज्यादा पावफुल होने वाली है जितना हम इंजन अभी तक देख पा रहे हैं यह ता मेरी तरफ से सारी डिटेल्स यूंडे आई 20 की उमीद आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आई है तो किस बात का विट कर रहे हैं इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें मीचे